गुड मॉर्निंग एवरीवन मैं डॉक्टर सुधा मित्तल। बच्चों, अपन ने पिछले वीडियो में अध्ययन किया नेतृत्व का महत्व इम्पोर्टेंस ऑफ़ लीडरशिप आज हम अध्ययन करेंगे क्वालिटीज़ और मेरिट्स ऑफ़ सक्सेसफुल लीडर एक सफल नेता के गुण। एक सफल नेता में विभिन्न प्रकार की योग्यताएँ होती है, उसमें कुछ इस तरह के गुण होते हैं जिसके माध्यम से वो अपने अनुयायियों से विभिन्न प्रकार के कार्यों को प्राप्त करता है। नेतृत्व व्यावसायिक सफलता की कामना को पूरा करने में समर्थ हो सकता है और उसकी भूमिका उसके किस्म पर निर्भर करते हैं। इसलिए एक सफल नेता में सभी गुण होने चाहिए। नेता का व्यक्तित्व प्रभावशाली होना चाहिए, उसमें पर्याप्त वृद्धि एवं चातुर्यता होनी चाहिए। वह ऑनेस्ट, सत्यवादी, निष्पक्ष एवं अच्छा सहयोगी हो और अच्छा व्यक्ति होने की ख्याति रखे। इस प्रकार की गुडविल उसकी होनी चाहिए। उसमें प्रसन्नता, आशावादिता और अन्य व्यक्तियों को प्रोत्साहित करने एवं सहायता देने की तत्परता भी होनी चाहिए। हेनरी फेयोल के अनुसार एक सफल नेता में जो गुण होने चाहिए वे हैं स्वास्थ्य एवं शारीरिक क्षमता, योग्यता एवं मानसिक संतुलन, नैतिक गुण, ज्ञान एवं प्रबंध के योग्यता। इसी प्रकार से मेरिडिथ एवं नेल्सन ने एक सफल नेता में जो गुणों को दिया है या जिसका वर्णन किया है, वो है कि एक सफल, एक अच्छा नेता नए विचारों को विकसित और क्रियान्वित करता है, सामुदायिक जीवन में सक्रिय भाग लेना, अपने कार्यों एवं समय की उचित योजना बनाना, अपनी नेतृत्व क्षमता विकसित करने के लिए विशेष प्रयास करना, अपने लक्ष्यों के प्रति समर्पित होना, अपने अनुयायियों को अधिक अधिकार और उत्तरदायित्व सौंपना, अपनी क्षमताओं में विश्वास रखना, अनुयायियों के साथ पूर्ण सहयोग करना, संगठन की सफलता में कर्मचारियों को सहयोगी बनाना, अपनी शक्तियों को बढ़ाना एवं दुर्बलताओं को दूर करने के लिए निरंतर प्रयत्नशील रहना। तो इस तरह से नेल्सन ने ये सारे गुण एक सफल नेता के अंतर्गत बताए। इसी प्रकार हम तुलना करें और निष्कर्ष में सभी के गुणों को देखें तो एक अच्छे नेता के अंदर निम्नलिखित गुणों को हम या उनकी योग्यता को देख सकते हैं जो एक अच्छे नेता में होते हैं। जैसे करेज। एल एफ़ उर्विक ने कहा एक सफल नेता में साहस का गुण होना चाहिए। उनके अनुसार एक नेता जिन कार्यों एवं क्रियाओं को सही मानता है उन्हें करने का नैतिक साहस होना चाहिए। निर्णय लेने एवं उन्हें लागू कराने की दृढ़ता होनी चाहिए। नेता ही सत्यता के पथ से विचलित नहीं होता है, अपने चापलूस अनुयायियों के चंगुल में भी नहीं फंसता है, इसलिए उसके अनुयायी भी उनका अनुकरण करके निडरता से अपनी क्रियाओं का निष्पादन करता है।
आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस। एक सफल नेता के लिए आत्मविश्वास का गुण होना चाहिए। यह आत्मविश्वास अन्य तथ्यों के अलावा आत्मज्ञान पर आधारित होना चाहिए। एक नेता में आत्मविश्वास है तो वह दूसरों का विश्वास जीतने में सफल हो जाता है। इस संदर्भ में उर्विक ने कहा कि अनुयायियों का पूर्ण विश्वास प्राप्त करने के लिए नेता में आत्मविश्वास होना चाहिए। योग्यता एवं तकनीकी ज्ञान, इंटेलिजेंस एंड टेक्निकल कॉम्पिटेंस। एक नेता में अपने अनुयायियों से अधिक योग्यता एवं तकनीकी सामर्थ्य होने चाहिए। योग्य नेता संगठन में उत्पन्न समस्याओं को समझकर उपयुक्त हल निकाल सकता है और अनुयायियों का अच्छा मार्गदर्शन भी दे सकता है। इसके अतिरिक्त नेता में पर्याप्त तकनीकी सामर्थ्य, आर्थिक, वैधानिक एवं वित्तीय आदि क्षेत्र का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए। संप्रेषण की योग्यता, एबिलिटी ऑफ कम्युनिकेशन। नेता का मुख्य कार्य अपने जो उसके सबॉर्डिनेट्स हैं एवं दूसरे व्यक्तियों को उनको सूचनाओं, आदेशों और विचारों आदि का कम्युनिकेशन, संप्रेषण करना होता है। अतः उसमें अनुयायियों को मुख्यतया निर्देश देने और सामान्य जनता को आवश्यक सूचनाएँ प्रदान करने की योग्यता होनी चाहिए। नेता द्वारा अनुयायियों को निर्देश देना ही पर्याप्त नहीं है, अपितु इनका पालन कराना भी आवश्यक होता है। स्फूर्ति एवं सहिष्णुता, वाइटलिटी एंड एंड्योरेंस। एक नेता में स्फूर्ति एवं सहिष्णुता होना भी आवश्यक है। यहाँ स्फूर्ति का अर्थ चैतन्यता या सजगता से है और सहिष्णुता से आशय संकटकालीन परिस्थितियों में धैर्य से कार्य करने से है। इसलिए एक नेता को सदैव भावी परिस्थितियों से सजग रहना चाहिए एवं आपत्तियों और कठिनाइयों में अपना धैर्य नहीं खोना चाहिए। इसी प्रकार मानसिक क्षमता, मेंटल कैपेसिटी, एक नेता में विकसित मानसिक क्षमता का होना आवश्यक है। और इसके अलावा नेता का जो मस्तिष्क कितना फ्लेक्सिबल और सक्षम होना चाहिए कि वह परिवर्तित परिस्थितियों के अनुसार अपने विचारों में परिवर्तन कर सके। इसलिए मानसिक दृष्टि से विकसित खुले विचार रखने वाला नेता ही द्वेष रहित और परिवर्तित परिस्थितियों के अनुकूल सभी स्वीकार योग्य निर्णय ले सकता है। प्रेरित करने की योग्यता, एबिलिटी टू इंस्पायर। एक नेता की अपने अनुयायियों को कार्य के लिए उत्तेजित करने की योग्यता भी होनी चाहिए। योग्य एवं अनुभवी नेता निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए अनुयायियों की रुचियों, विचारों, भावनाओं एवं आवश्यकताओं आदि का अध्ययन करके अनुयायियों को आवश्यक मार्गदर्शन प्रदान करके कार्य हेतु प्रेरित कर सकता है। इस प्रकार एक नेता अनुयायियों पर प्रभाव रखकर उनको प्रेरित करने में सफल होता है।
मानवीय पहलू के साथ व्यवहार करने की योग्यता, ability to deal with human aspects. एक नेता में अन्य गुणों के साथ साथ मानवीय पहलू से अच्छा व्यवहार करने की योग्यता भी होनी चाहिए। उसे अनुयायियों की रुचियों, भावनाओं, उद्देश्यों, क्षमताओं एवं कमियों आदि का पूर्ण ज्ञान होना चाहिए, ताकि वह अपने अनुयायियों, अपने यानी जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनके साथ अच्छे संबंधों की स्थापना कर सके। उत्तरदायित्व की भावना, सेंस ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी। एक अच्छे नेता में उत्तरदायित्वों के पालन करने की भावना भी होनी चाहिए, अन्यथा वह अधिकारों का <coughs> दुरुपयोग करेगा। इसके अतिरिक्त अनुयायियों को दिए गए आवश्यक निर्देशों के प्रति भी सदैव उत्तरदायी होना चाहिए। इसी तरह से निर्णय लेने की क्षमता, कैपेसिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग। एक नेता में सुदृढ़ निर्णय लेने की क्षमता होनी चाहिए, लेकिन इसे आत्मविश्वास एवं आत्मनियंत्रण से प्राप्त किया जा सकता है। एक नेता को किसी समस्या के विभिन्न समाधानों में से सर्वश्रेष्ठ का चयन करना होता है और यह चयन उसे वर्तमान एवं भावी दोनों परिस्थितियों को ध्यान में रखकर करना होता है। वातावरण का ज्ञान, नॉलेज ऑफ एनवायरनमेंट। चूँकि नेतृत्वकर्ता संस्था के अंदर एवं बाह्य वातावरण को ध्यान में रखकर अपने अनुयायियों एवं सदस्यों को आदेश निर्देश देता है, यदि इनका ध्यान न रखे तो वह इनका पालन नहीं करा सकेगा। रचनात्मक चिंतन वाला गुण, क्रिएटिव थिंकिंग। नेता दो प्रकार के कार्य कर सकते हैं, विध्वंसात्मक और रचनात्मक। विध्वंसात्मक कार्य तो करना ही नहीं चाहिए, रचनात्मक चिंतन भी रखना चाहिए। इस संबंध में यह कहा जा सकता है कि छोटी-छोटी एवं उत्पादक बातों में ही मानसिक शक्ति का उपयोग करना चाहिए। तो इस प्रकार से एक सफल नेता के अंदर ये विभिन्न प्रकार के गुण यदि होते हैं, ये सारी योग्यताएँ उसके अंदर होनी चाहिए और इन योग्यताओं का उपयोग करते हुए एक नेता अपने सबॉर्डिनेट से, अपने अनुयायियों से, अपने अधीनस्थों से अधिक से अधिक उद्देश्यों को प्राप्त करने में सहयोग प्राप्त कर सकता है। नेक्स्ट वीडियो में बच्चों अपन अध्ययन करेंगे नेतृत्व के प्रकार या नेतृत्व शैलियों के प्रकार, kinds of leadership. Thank you.